मानव कल्यान और समाद सेवा के छेतर में अक्षे पात्र फाउंडेशन पिछले 23 सालों से लगातर एहम भूमी का निभा रहा है। अपने इसी नीस्वाट सेवा भाव के लिए फाउंडेशन देशी नी बलकी विदेशों में भी जानी जाती है। इस अंस्ता का मकसद यह नहीं कि कोई भी गरीब बच्चा भूक की वज़े से अपने पढ़ाई नहीं छोड़े। अपने इसी लक्षे की पूर्ती के सफर में अक्षे पात्र ने हाली में पूरी दुनिया में विशेश उपलब्दी हासिल किया। यह अतियसी उपलब्दी च़ार अरब थाली पर उसनी की है। जिसका उस्तव चाली में स्वयुक्तरास्ट्रास्ट में मनाया गया। सेयुक्त राष्ट में भारत के इस्ताई पर्दिनीदी ने मंगलवार को सेयुक्त राष्ट मुख्याले में एक विशेश कारी करम खास सुरक्ष्टा में उपलब दी सदत विकास लक्ष्टों की दिशा में भारत की प्रगर्टिक आयोजन किया इस आयोजन में भारतिय समाजिक संगठन अक्षे पात्र फाउंडेशन के अध्याक्ष मदू पंडित दास इंफोसिस के संस्तापक सदेश्चे एनर नारेंड मुर्ति और नोबेल पुरसकार विजयता केला सत्यार्थी इत्पी शामिल हुए इस खास मोकेवर भारत के परदान मंतरी स्री नरेंडर मोदी ने अक्षे पात्र फाउंडेशन के लिए बदाई संदेश बेजा उन्होंने कहा कि अक्षे पात्र फाउंडेशन की पूरी टीम पर गर्व और बहत खुशी महसूस हो रही है पीम मोदी ने चार अरब थाली परोसने की एतिहासिक उपलब्दी बताया हरे कृष्ण मूवमेंट जैपूर के अध्यक्ष स्री अमितासन दास ने इस उपलब्दी पर आवहर प्रकट करते वे कहा कि हमें गर्व है कि यह संस्ता अपने मकसद में काइम हुई है अक्षे पात्र फांडेशन का मिशन है कि देश में कोई भी गरीब बच्चा भूख की वज़े से अपनी पढ़ाई नहीं छोड़े और इसी लक्षे में अगर सब का साथ हमें इसी तरह मिलता रहे तो इस छेत्र में इस अंस्तान और नए कृतिमान इस्ताबित करेगी